भारत ने उड़ीसा के तट से लॉन्ग रेंज ग्लाइड बम का पहला सफल परीक्षण किया। इस बम को वायुसेना के Sukhoi MK one fighter jet से लॉन्च किया गया था। रक्षा मंत्रालय ने बताया कि फ्लाइट टेस्ट के दौरान ग्लाइड बम ने लॉन्ग व्हीकल व्हीलर आइलैंड पर बनाए गए टारगेट को सटीक हिट किया। रक्षा मंत्रालय ने कहा कि गौरव हवा में लॉन्च किया जाने वाला 1000 किलोग्राम का ग्लाइड बम है, जो लंबी दूरी के टारगेट को हिट करने में सक्षम है। लॉन्चिंग के बाद यह ग्लाइड बम बेहद सटीक हाइब्रिड नेविगेशन स्कीम की मदद से टारगेट की तरफ बढ़ता है। टेस्ट लॉन्चिंग का पूरा flight data telemetry and electro optical tracking system ने कैप्चर किया। इस सिस्टम को इंटीग्रेटेड टेस्ट रेंज ने पूरे तट पर डिप्लॉय किया था। बता दें कि इस ग्लाइड बम को हैदराबाद के रिसर्च सेंटर इमारत ने बनाया है। इसके पार्टनर्स अदाणी डिफेंस और भारत फोर्स भी टेस्ट फ्लाइट के दौरान मौजूद रहे। Secretary department of defence R and D and RDO DRDO के चेयरमैन समीर वी कमान कमात ने डीआरडीओ की पूरी टीम को इस सफल परीक्षण पर बधाई दी।